नमस्कार, स्वागत है आपका DTW 24 NEWS में और मैं हूं आपके साथ राधा। देश भर में कोरोना वायरस के वजह से लगा लॉकडाउन तो खत्म हुआ, लेकिन लोगों के सामने बेरोजगारी की एक बहुत बड़ी समस्या आ गई है। जिनके पास नौकरियां थी वो छूट गई है, नई नौकरियां फिलहाल आ नहीं रही है। ऐसे में बेरोजगारों को रोजगार दिलाने के लिए केंद्र सरकार राज्य सरकारों के साथ मिलकर नई नई योजनाएं शुरू कर रही हैं। इनमें से कुछ सोशल मीडिया पर इसका बखान कर रहे हैं और कुछ चुपचाप अपने काम में लगे हुए हैं। अपनी पत्नी के साथ मिलकर बेरोजगारों को दो वक्त की रोटी कमाने लायक नौकरी का जुगाड़ करने में चुपचाप लगे हैं अभिनेता Manoj Bajpai. Manoj Bajpai ने अपनी पत्नी शबाना रजा के साथ मिलकर एक चैरिटेबल ट्रस्ट के साथ हाथ मिलाया है। इस ट्रस्ट के साथ मिलकर उन्होंने एक नए अभियान श्रमिक सम्मान की शुरुआत की है। इसके जरिए वह देश के सभी हिस्सों में कुछ लघु उद्योग शुरू करेंगे और बेरोजगारों को रोजगार देंगे। अपने इस अभियान की योजना के बारे में जानकारी देते हुए मनोज ने कहा कि उन्होंने लगभग चौहत्तर प्रोजेक्ट को खाका तैयार कर लिया है। प्रवासी मजदूरों के मौजूदा हालात को देखकर उनका दिल दहल गया था और उन्हें काफ़ी दुख हुआ। इस दौरान इन सभी मजदूरों का संघर्ष अथाह रहा। इस अभियान से ग्रामीण इलाकों में फैली अव्यवस्था को व्यवस्थित करने में भी मदद मिलेगी। वो इसके जरिए जागरूकता अभियान भी चलाएंगे, साथ ही फंड इकट्ठा करने की योजना से भी जुड़ेंगे। मनोज की पत्नी शबाना को लगता है कि इन प्रवासी मजदूरों के सिर्फ घर वापस आ जाने से उनकी परेशानियां खत्म नहीं होने वाली है, इसलिए उन्होंने इस अभियान की शुरुआत बिल्कुल ज़मीन से जुड़े लोगों के साथ की है। इससे लोगों को भारी मदद मिलने वाली है। मार्च के महीने में जब देश में लॉकडाउन लागू हुआ था, तभी से बेरोजगारी की समस्या उत्पन्न होना शुरू हो गई थी। मजदूर अपनी नौकरियां छोड़कर अपने घर लौट रहे थे। अब जब चारों तरफ बेरोजगारी फैल चुकी है तो Manoj Bajpai ने अपने इस अभियान की शुरुआत की है। इस अभियान के साथ वह देश के सभी हिस्सों में लोगों के मूल निवास पर ही अलग अलग उद्योगों का निर्माण करेंगे। अभियान के शुरुआती दौर में उन्होंने बिहार के भागलपुर में तेल निकालने की एक यूनिट की शुरुआत की है। इसके अलावा फरीदाबाद और मुंबई में उन्होंने मास्क बनाने का काम शुरू किया है। इससे महिलाओं को भी रोजगार मिलेगा। इसके अलावा उत्तराखंड में तरल साबुन और सैनिटाइजर बनाने की एक यूनिट की शुरुआत की है। इसी तरह बांस की चीज़ों को बनाने के लिए भी उन्होंने हरियाणा में काम शुरू किया है। बिहार समेत देश दुनिया की तमाम खबरों से अपडेट रहने के लिए बने रहिए DTW 24 NEWS के साथ। अगर आप हमारे इस न्यूज़ को Facebook पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें, यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन जरूर प्रेस करें ताकि हर खबर सबसे पहले पहुंचे आप तक।